किसी जंगल में एक शेर रहता था। वह बड़ा ताकतवर था। चलते फिरते जानवरों को कभी भी मार डालता था। इसलिए सब उससे डरकर रहते थे। एक दिन जंगल के सभी जानवरों ने मीटिंग बुलाए और आपस में कुछ सलाह की। अगले दिन सभी जानवरों की तरफ से एक लोमड़ी शेर के पास जाकर बोली, महाराज, आप जंगल के राजा हैं। हम चाहते हैं कि आपको शिकार में कोई तकलीफ ना हो, इसलिए हम में से रोज एक जानवर आपकी सेवा में आता रहेगा। शेर ने बोला, मुझे तुम्हारी शर्त मंजूर है, लेकिन यह ध्यान रखना, जिस भी दिन मेरे भोजन में देर हुई, मैं सब जानवरों को मार डालूंगा। सब जानवर बोले, जी महाराज, हमें आपकी शर्त मंजूर है। समझौता होने के बाद सब जानवर खुशी खुशी अपने घर लौट आए। रोज एक एक जानवर अपनी बारी आने पर शेर के पास जाने लगा। एक दिन एक खरगोश की बारी आई। खरगोश शेर की गुफा की तरफ जा रहा था। बीच में एक कुआं देखा। उसने कुएं में झांक कर देखा। उसे एक तरकीब सूझी। खरगोश धीरे धीरे शेर के पास पहुंचा। शेर गुस्से से लाल होकर बैठा था। शेर ने खरगोश से कहा, क्यों रे छोटे खरगोश, तू इतना देरी से क्यों आया? क्या तेरे को मेरा डर नहीं है? खरगोश बोला, महाराज, गुस्सा मत होइए, आप मुझे जो दंड देना चाहे दे दे, लेकिन पहले मेरी एक बात सुन ले। शेर गरज के बोला, बोल, क्या कहना है? खरगोश बोला, महाराज, मैं घर से तो ठीक समय से निकला था, परंतु रास्ते में एक दूसरा शेर मिल गया। उसने मुझे वही रोक लिया। वो कह रहा था कि आज से वो ही इस जंगल का राजा है। हम सब जानवर उसके अधीन हैं। लेकिन मैं वहां से किसी तरह भाग निकला और आपके पास आ गया। शेर को एकदम गुस्सा आ गया, हुंकार भरते हुए बोला, अच्छा, उसकी यह हिम्मत, चल मेरे साथ, उसे मैं अभी ठीक करता हूँ। खरगोश रास्ता दिखाने के लिए शेर से आगे चलने लगा। वह शेर को उसी कुएं के पास ले गया। खरगोश बोला, महाराज, अभी अभी तो वो यही था, लगता है आपके डर से कहीं छिप गया है। देखता हूँ, देखे इस कुएं में तो नहीं छुप गया है। ऐसा कहकर खरगोश कुएं में झांकने लगा। थोड़ी देर कुएं में झांकने के बाद खरगोश बोला, महाराज, वह शेर इस कुएं में छिप गया है, आइए आप खुद देख लें। शेर कुएं में झांकने लगा। पानी में उसने अपनी परछाई देखी। अपनी परछाई को उसने दूसरा शेर समझा। शेर ने जोर से दहाड़ मारी। कुएं में आवाज गूंजी। उसे खुद की आवाज वापस सुनाई दी तो शेर को विश्वास हो गया कि यह दूसरे शेर की आवाज है। इसलिए वो गुस्से से उसकी परछाई की ओर कूद पड़ा और डूबकर मर गया।
खरगोश खुश होकर घर लौटा। उसने यह घटना सब जानवरों को बुलाकर सुनाई। शेर के मरने की खबर सुनकर सब जानवर खुशी से नाचने कूदने लगे। सबने मिलकर खरगोश को अपना राजा मान लिया। उसने सब जानवरों को बोला, जो काम ताकत से नहीं हो सकता, उसे हम दिमाग से पूरा कर सकते हैं। शिक्षा। दोस्तों, कैसी भी मुसीबत या परिस्थिति हो, हमें बुद्धिमानी और हिम्मत से काम लेना चाहिए।